हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम CTET 2022 के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें करेंगे। मैं अपने चैनल पर आपको CTET 2022 की लगातार तैयारी करा रहा हूँ। मैं अपने चैनल पर इस तरीके से वीडियोस जल्दी जल्दी नहीं बनाता हूँ, लेकिन अगर मैं पूरा दिन आपको तैयारी कराता हूँ, आप मुझसे जुड़े हुए हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके लिए शेयर करना ज़रूरी है कि आप थोड़ा सा अपना माइंडसेट किस तरीके का कर रहे हो, वैसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये चीज़ आपको यहाँ से क्लियर हो जाएंगी। तो सबसे पहले हम कुछ पॉइंट पे यहाँ पे आज बात करेंगे दोस्तों कि क्या 2022 में सीटेट का एग्ज़ाम नहीं होगा। इसके अलावा दो चार कमेंट मुझे आए थे कि पेड कोर्स के बिना हम पास नहीं कर सकते हैं, हमने दो से तीन बार जो है मतलब सीटेट का एग्ज़ाम दे दिया है लेकिन हम पास नहीं हो पाए हैं। और बहुत से लोग पूछा करते हैं कि आखिर notification इसका कब आएगा। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात तो ये है, अगर बहुत से लोग ऐसे होते हैं साथ में जुड़े हुए हैं और मैसेज करते हैं कि सर आप इतने वीडियोस बनाते हो, हम कैसे पढ़ें, हमारा तो मन ही नहीं लग रहा है क्योंकि notification तो अभी आया नहीं, तो आखिर हम पढ़ें कैसे। तो इन बातों पे थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा। देखिए यहाँ पे जो पहला पॉइंट आपका लिखा है, क्या 2022 में सीटेट होगा या नहीं होगा, तो इसकी जानकारी देखिए किसी के पास नहीं है। सीटेट ने अपना notification दिया था, उसमें बताया था कि दिसंबर में एग्ज़ाम कराए जाएंगे, तो उसी बात को आप मान करके अपनी तैयारी में लगे रहिए। अगर आपका किसी वजह से सीटेट क्लियर नहीं हो पाया है या फिर आप फर्स्ट अटेम्प्ट देना चाहते हैं, पहली बार सीटेट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो इस पॉइंट को अपने माइंड में बिल्कुल नहीं लाना है, अपनी तैयारी में लगातार लगे रहना है। जो भी होगा सभी के लिए एक ही चीज़ होगी, कोई स्पेशली आपके लिए नहीं होगा। अगर नहीं होगा एग्ज़ाम तो नहीं होगा, होगा तो सबके लिए होगा। तो इस पॉइंट को यहाँ से हटा दीजिएगा। फिर आप बात करते हैं कि पेड कोर्स के बिना पास नहीं कर सकते। देखिए पेड कोर्स ले लो, चाहे आप कहीं से भी पढ़ लो, उसका एक ही पॉइंट निकलता है कि आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, क्या करना पड़ेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा। पेड कोर्स में थोड़ा सा क्या होता है कि पेड कोर्स आप लेते हो तो आपको लगता है कि केवल आप ही तैयारी कर रहे हो, आपके साथ जो वहाँ पेड कोर्स में पढ़ रहे हैं केवल वही तैयारी कर रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं होता है। उससे बहुत अच्छी अच्छी तैयारी आपकी कराई जाती है। मैं खुद ही अपनी पर्सनल आपको जानकारी देता हूँ कि मैंने जब भी सीटेट पास किया, मैंने कोई कोर्स वोर्स नहीं लिया था और केवल और केवल इसी तरीके से जैसे मैं आपको पढ़ाता हूँ ऐसे ही जान पढ़ पढ़ के मैंने बहुत अच्छे नंबर प्राप्त किए। तो मैं पूरी जिम्मेदारी ले रहा हूँ कि CTET 2022 की तैयारी मैं अपने चैनल पर आपकी इतनी अच्छी कराऊंगा कि आप 120 प्लस नंबर वहां से लेके आएंगे। आप वीडियो देख सकते हो कितनी ज़्यादा मेहनत आपके लिए की जा रही है आपके CTET 2022 के लिए। तो ये वाली चीज़ भी आपको अपने माइंड में बिल्कुल नहीं लानी है। फिर हम बात करते हैं कि कब तक आएगा notification. देखिए notification की बात भी अगर करी जाए तो इस पर भी बहुत सारे वीडियोस बनते रहते हैं। बहुत से लोग तो उन्होंने यही मेन उद्देश्य बना लिया है कि हमको केवल यही जानकारी देनी है कि नोटिफिकेशन कब आएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा वीडियो यही देखे जाते हैं। तो मैं इसके लिए ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और ये पॉइंट यहाँ पे इसलिए नहीं लिख रहा हूँ। ये पॉइंट मैं इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि इससे ही जुड़ा हुआ नीचे वाला पॉइंट है और ये वाला पॉइंट बहुत ख़तरनाक है, तो इसलिए मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ। देखिए, नोटिफिकेशन कब आएगा इसकी भी जानकारी किसी के पास नहीं होती है। कोई कुछ भी कहे कि हाँ इस दिन आ जाएगा उस दिन आ जाएगा, किसी के पास कोई जानकारी नहीं होती है। तो ये भी मैं यही कहूँगा कि अगर नोटिफिकेशन आएगा तो उस इंसान के लिए भी आएगा जिसको सीटेट नहीं देना है और उस इंसान के लिए भी आएगा जिसको सीटेट देना है। तो कुल मिलाकर के जो होगा सभी के लिए होगा। आपका पहला वाला अगर पॉइंट क्लियर हो गया है कि आपको ये कुछ नहीं सोचना है और पढ़ना है, तो तीसरे वाले पॉइंट को अपने माइंड में आपके आएगा ही नहीं। तो इसकी कोई बात ही नहीं बनती है कि नोटिफिकेशन कब आएगा कब नहीं आएगा, उससे कोई मतलब ही नहीं बनता है। फिर बात करते हैं नोटिफिकेशन बिना पढ़ाई नहीं होती। देखिए, पढ़ाई अगर नोटिफिकेशन के बिना नहीं होती है तो पढ़ाई भी आपकी होगी भी नहीं, ठीक है। सबसे पहली बात, अगर नोटिफिकेशन के साथ आपकी पढ़ाई जुड़ी हुई है तो नोटिफिकेशन आने के बाद आपकी पढ़ाई नहीं होगी, नोटिफिकेशन के बाद आपको परेशानी होगी केवल। जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाएगा आप धीमे धीमे क्या होंगे, परेशान होते जाएंगे, धीमे धीमे आप परेशान होते जाएंगे, क्योंकि आप इतनी जगह भटकेंगे, इतनी जगह भटकेंगे कि आपको ये भी ज़्यादा पढ़ लेना है, आपको ये भी ज़्यादा पढ़ लेना है, आपको ये भी ज़्यादा पढ़ लेना है, तो वहाँ से आपका रिजल्ट बिगड़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो नोटिफिकेशन, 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 ये ज़्यादा चीज़ें आपको माइंड में नहीं लानी है। आपके माइंड में केवल एक चीज़ लानी है कि मुझे सीटेट देना है तो मुझे सीटेट के लिए तैयारी अभी से करनी है। अगर नहीं देना है तो छोड़ दीजिए, सीटेट कोई आपके लिए वो नहीं है कि सीटेट ही में ज़िंदगी आपकी रुकी पड़ी है। नहीं देना है तो फिर इसके बारे में कुछ मत सोचिए। लेकिन हाँ, अगर देना है, आपको पास करना है, आप पहली बार में पास नहीं हो पाए और पहली बार में ही आपको इस बार पास करना है, तो फिर ये सारी बातें हटा करके केवल केवल एक काम करना है, वो है आपकी पढ़ाई। जितना भी समय आप अपना दे पाते हो उसको दो, ठीक है। थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहो, आपका एग्ज़ाम 120 प्लस आपका आ जाएगा, ठीक है। बाकी इसी तरीके से थोड़ी थोड़ी बातें मैं आपको बीच बीच में बताता रहूँगा। इस पे मेरा थोड़ा सा वो बनता है कि मैं आपको ये बातें बता सकता हूँ, क्योंकि मुझे इन चीज़ों का थोड़ा सा नॉलेज है। साथ में मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मेरी जिम्मेदारी भी बनती है कि मैं इन सब चीज़ों की जानकारी आपको देता रहूँ। मेरा उद्देश्य ये बिल्कुल नहीं होता है कि ये सारे वीडियोज़ बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं इसलिए मैंने ऐसा वीडियो बना दिया तो ज़्यादा देखा जाए, ठीक है। मैं इस तरीके के वीडियोज़ बनाने में थोड़ा सा कतराता हूँ, मुझे अच्छा भी नहीं लगता है, लेकिन फिर भी अगर मेरे पास मैसेज आते हैं इसलिए मैंने बना दिया। तो जितने भी पढ़ने वाले हैं मेरे चैनल से लगातार पढ़ रहे हैं, आप इसी तरीके से पढ़ते रहिए, आपका रिजल्ट बहुत बेहतरीन होगा, आपको बहुत खुशी होगी जब आप रिजल्ट अपना हाथ में देखेंगे। सबसे मज़ा तभी आता है।
शुरुआत में ऐसा लगता है कि कितना भी पढ़ लें कम होगा, लेकिन जैसे ही आप एग्ज़ाम में बैठोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका रिजल्ट क्या आने वाला है वहाँ पे, जैसे ही आप सब कुछ करोगे। तो ज़्यादा बातें हो जाएंगी, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो फिर जो भी करते हैं वो कर दीजिएगा। साथ में आपको बस एक काम करना है, लाइव टेस्ट ज्वाइन करना है। जितने भी लाइव टेस्ट कराए जा रहे हैं उनको मत छोड़ा करिएगा। अगर आपके पास प्रेजेंट टाइम पे समय नहीं बनता है लाइव टेस्ट के टाइम पे, तो बाद में वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत करके आपके लिए क्वेश्चन लाए जाते हैं और कुछ भी बाकी नहीं रखा जाता है कि आपका जो भी टॉपिक बताया जाता है उसमें कुछ भी आपका बाकी रह जाए। तो इसी तरीके से चैनल पे जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए अपने CTET 2022 के लिए, एक उम्मीद में कि CTET 2022 आप निकाल देंगे भविष्य में। देखिए 2024 आने वाला है और 2024 में कुछ ना कुछ आपके लिए बहुत बड़ा आने वाला है, क्योंकि आप सभी को पता है धीरे धीरे 2023 फिर 2024 आएगा, तो बीच में आपका क्या है, भर्तियां आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। नहीं आपको सुपर टेट देखने को मिल रही जल्दी जल्दी, हो सकता है जैसे ही आप CTET निकालो आपको सुपर टेट देखने को मिल जाए, या फिर अन्य बहुत सारी भर्तियां हैं जिसमें CTET आपका मांगता है, तो कुछ भी हो सकता है। इसलिए एक उम्मीद, सबसे पहला जो पहली सीढ़ी है CTET, उसको पास कर लीजिए, यूपी टेट उसको पास करके रख लीजिए। उसके बाद आप दुनिया भर की बातों में पढ़िए कि ये नहीं होता है, सरकार ये करती है, सरकार वो करती है, वो सब बाद में देखिएगा। पहले आप यूपी टेट और CTET पास करके अपने पास रख लीजिए कि हाँ मेरे पास यूपी टेट है, CTET है, अगर ऐसा कुछ होता है, कोई भर्ती आती है तो तुरंत उसमें हम शामिल हो सकते हैं और अपनी परीक्षा दे सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। लगातार चैनल से आप जुड़े रहिए, शेयर करिए इसी तरीके से वीडियोस को जैसे कर रहे हैं, लगातार पढ़ते रहिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।